नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण एब्रीवेशंस की Full form जिन्हें आप अक्सर पढ़ते और सुनते रहते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है IAS। IAS की Full form होती है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, इसे Hindi में कहते हैं भारतीय प्रशासनिक सेवा। नेक्स्ट इज PCS। PCS की Full form होती है प्रोविंशियल सिविल सर्विस, इसको Hindi में कहते हैं प्रांतीय सिविल सेवा। नेक्स्ट इज IPS। IPS की Full form होती है इंडियन पुलिस सर्विस, Hindi में कहते हैं भारतीय पुलिस सेवा। नेक्स्ट इज IFS। IFS की Full form होती है इंडियन फॉरेन सर्विस, इसे Hindi में कहते हैं भारतीय विदेश सेवा। नेक्स्ट इज IRS। IRS की Full form होती है इंडियन रेवेन्यू सर्विस, इसको Hindi में कहते हैं भारतीय राजस्व सेवा। नेक्स्ट इज DM। DM की Full form होती है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, इसको Hindi में कहते हैं जिला अधिकारी या जिला magistrate. Next is SDM। SDM की Full form होती है sub divisional magistrate. Next is SDO। SDO की Full form होती है सब डिविजनल ऑफिसर। इसके बाद है DIOS। DIOS की Full form होती है डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल, जिसे Hindi में कहते हैं जिला विद्यालय निरीक्षक। नेक्स्ट इज CMO। CMO की Full form होती है चीफ मेडिकल ऑफिसर, इसे Hindi में कहते हैं मुख्य चिकित्सा अधिकारी। नेक्स्ट इज BDO। BDO की Full form होती है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, इसे Hindi में कहते हैं खंड विकास अधिकारी। नेक्स्ट इज VDO। VDO की Full form होती है विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, इसको Hindi में कहते हैं ग्राम विकास अधिकारी। नेक्स्ट इज IB। IB की Full form होती है इंटेलिजेंस ब्यूरो। इसके बाद है CID। CID की Full form होती है क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट, इसे Hindi में कहते हैं अपराध जांच विभाग। नेक्स्ट इज CBI। CBI की Full form होती है central bureau of investigation. Next is LIU। LIU की Full form होती है लोकल इंटेलिजेंस यूनिट। इसके बाद है ED। ED की Full form होती है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, इसे Hindi में कहते हैं प्रवर्तन निदेशालय। नेक्स्ट इज रा, RAW, रॉ, रॉ की Full form होती है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। दोस्तों, लगातार आप हमारी अच्छी अच्छी वीडियोस देखते रहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.